राम राम। किसी व्यक्ति को क्यों रोका जाता है अपने पहने हुए कपड़े किसी को देने के लिए, या फिर नए कपड़े लेकर किसी साधु संत को देने के लिए? जरूरत से ज्यादा पूजा पाठ करने से क्यों रोका जाता है किसी व्यक्ति को? आज आपको इन सभी बातों के उत्तर मिलेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। देखिए, अगर किसी व्यक्ति ने कभी अपनी जन्म पत्रिका किसी विद्वान ज्योतिषी को दिखाई है तो वो आपको अक्सर एक बात कहते हुए नजर आते हैं कि अपने पहने हुए कपड़े आप किसी को भी नहीं दे सकते, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। ये प्रश्न कई बार मन में आता है तो फिर उन पहने हुए कपड़ों का करे क्या, क्योंकि घर में तो ढेर लग जाता है। पहले ये समझना है ये कहा क्यों जाता है कि आप अपने पहने हुए कपड़े किसी को ना दें। जब भी किसी की kundli में शुक्र ग्रह उच्च का होता है, यानी कि भाव नंबर 12 में होता है, तो ये शुक्र उच्च का माना जाता है। गृहस्थी के सुखों में ये बहुत बढ़िया परिणाम देता है, जीवन में ऐशो आराम की प्राप्ति करवाता है और शुक्र की कारक वस्तुओं का शुभ फल मिलता है। लेकिन जब व्यक्ति शुक्र की कारक वस्तुओं को, यानी कि कपड़े जो है ना, वो शुक्र की कारक चीज है, इनको बांटना शुरू कर देता है या अपने पहने हुए कपड़े किसी को दे देता है या कपड़े ही गिफ्ट करने लग पड़ता है, तो यही जो शुक्र उच्च के परिणाम देने वाला है ये नीच के परिणाम देने लग पड़ता है। क्योंकि एक अच्छी ऊर्जा आपने खुद ही अपने हाथों से लोगों में बांटनी शुरू कर दी। ये वैसा ही है कि आपके पास तिजोरी भरी हुई थी पैसों की, आपने वो लोगों को बांट दी, तो आपकी जो शुभ ऊर्जा थी शुक्र की वो लोगों में बट गई। अब आपको शुक्र से जुड़ी हुई चीजों के अच्छे परिणाम नहीं मिलेंगे, ना अच्छा मकान होगा, ना गाड़ी होगी, ना जीवन साथी का सुख होगा, ना आपका खान पान अच्छा रहेगा। तो इन सभी चीजों में फिर तकलीफ आने लग पड़ती है। इसलिए भाव नंबर 12 में किसी का भी शुक्र हो, उसको ये बोला जाता है कि भैया यहां पर अपने इन कारक तत्वों का, यानी कि शुक्र की कारक तत्व चीज कपड़े हैं, इनका दान मत करो। अगले हालात क्या होते हैं जब भी बृहस्पति खाना नंबर 7 में होता है। खाना नंबर 7 शुक्र का है, भाव नंबर 7 जो है वो शुक्र का है और शुक्र कपड़ों के कारक है। तो भवन की जो नींव टिकी हुई है ना सातवें भाव की, वो गृहस्थी है, आपकी डेली इनकम है और जीवन में ऐशो आराम है, जीवन साथी का सुख है। तो ये सब शुक्र से देखा जाता है और ये भवन शुक्र का है। जो बृहस्पति यहां पर आकर क्या करेगा, जब वो खराब फल देने पे आएगा, शुक्र की कारक वस्तु कपड़े अपने पहने हुए लोगों को दान कर देगा, या अपने पहने हुए कपड़े उसके भाई बहन या कोई ना कोई मांग के ले जाएगा, वही पहनेगा या उसके बाद वापस भी नहीं देगा। या फिर ऐसा व्यक्ति किसी साधु को, गरीब आदमी को या संतों को अपने कपड़े बांट देता है, पुराने भी, और कई बार देखते हैं कि नए भी लेके देता है। तो क्या होता है, शुक्र की जो एक एनर्जी है ना, जो उसकी नींव में, भवन में नींव लगी है शुक्र की, वो कमज़ोर होनी शुरू हो जाती है। ऐसे व्यक्ति की फिर डेली इनकम भी अच्छी नहीं रहती, गृहस्थी के सुख कमज़ोर हो जाते हैं और जीवन में सुखों का अभाव हो जाता है। तो इस कारण से जिसका भी बृहस्पति खाना नंबर सात में हो, उसे मना किया जाता है कि भाई साहब कपड़ों का दान नहीं करना। अब आप सोचेंगे कि कपड़ों का दान नहीं करना तो इन कपड़ों का करें क्या जब ये पुराने हो जाएं। तो कई बार बर्तन बेचने वाले आते हैं, उनको दे सकते हैं, उनके बदले बर्तन ले सकते हैं। यही एक इसका सल्यूशन है। या जिसको भी कपड़े दें उससे कुछ एक धनराशि ले लें, मुफ्त में कपड़े ना दें। जैसे दस बीस रुपए, पचास रुपए कपड़ों के ले लें, फिर दे दें। ये एक इसका सल्यूशन है। इसके अलावा आपको बोला जाता है अत्यधिक पूजा पाठ ना करें। ये कब ज़्यादा प्रभावी हो जाता है? जब भी बृहस्पति खाना नंबर दस में होता है, व्यक्ति बेहद पूजा पाठी होता है, ईश्वर पर आस्थावान होता है, और बृहस्पति खाना नंबर सात में भी ये हालात बनने शुरू हो जाते हैं। देखिए पूजा पाठ जो है ना, ये बृहस्पति की चीजें हैं। शनि दस खाना में दुनिया में कारोबार चलाने का मालिक है, चुस्ती चालाकी से धन कमाने का कारक है। तो यहां पर कोई भी बिजनेस अगर चलाना है, होशियारी चाहिए आपको, चालाकी चाहिए, नए नए आइडियाज चाहिए और प्लानिंग चाहिए, जो शनि देते हैं। दुनिया में अपने व्यापार को चलाने के लिए, अपने कामकाज को चलाने के लिए या नौकरी करने के लिए भी तो चालाकी चाहिए। तो शनि के गुण धर्म यहां पर कमजोर हो जाते हैं। शनि ज्यादा पूजा पाठी नहीं है, ठीक है ना। और बृहस्पति के काम जब हम अत्यधिक पूजा पाठ करते हैं तो देव तत्व की हम में बढ़ोतरी हो जाती है, और इस दुनिया को चलाने के लिए देव तत्व और चुस्ती चालाकी का एक बैलेंस चाहिए। बैलेंस बन नहीं पाता और दुनिया में हम फिर इतना नाम नहीं कर पाते। बृहस्पति खाना नंबर सात में हो तो ऐसे व्यक्ति को कई बार घर में मंदिर रखने को मना किया जाता है कि घर में मंदिर ना रखें या अधिक पूजा पाठ ना करें। यहां पर भी वही बात है, खाना नंबर सात है, चाहे डेली इनकम है। आप कई कारोबार ऐसे होते हैं जो रोजमर्रा की आमदन पे चलते हैं। हम काम खोलते हैं, शॉप ओपन करते हैं, काम करते हैं, पैसे आते हैं। तो डेली इनकम जो आ रही है ये कहीं ना कहीं ये खाना नंबर सात से भी प्रभावित है। इसके अलावा ये गृहस्थी का भी घर है, तो गृहस्थी के सुख मिलना, जीवन में सुख मिलना, अत्यधिक पूजा पाठ करेंगे तो एक सन्यासी भाव में आकर वैरागी भाव उत्पन्न होगा, फिर व्यक्ति कहीं ना कहीं गृहस्थी के सुखों को नहीं भोग पाता और पैसे के लिहाज से ये ग्रह फिर कमजोर हो जाते हैं। इसलिए बृहस्पति खाना नंबर दस और सात वाले को बोला जाता है अत्यधिक पूजा पाठ नहीं करने चाहिए इन व्यक्तियों को। तो ये आपको ध्यान रखना है। वैसे थोड़ा बहुत पूजा पाठ करना, कभी-कभी मंदिर सप्ताह में एक दो बार जाना या महीने में एक आध बार जाना या दो बार जाना कभी भी बुरा नहीं है, वो जाना चाहिए। बृहस्पति चाहे सात में हो चाहे दस में हो, ऐसे व्यक्तियों को गोल्ड ज़रूर धारण कर लेना चाहिए, ये थोड़ा ध्यान में रखें। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रख के अगर आप चलते हैं तो आपके चाहे बृहस्पति खाना नंबर सात में हो चाहे दस में हो, है ना, अच्छे हो जाते हैं। और शुक्र अगर बारह में हो तो भी अच्छे परिणाम मिलने शुरू हो जाते हैं, इन बातों का ध्यान रख के। इसीलिए बृहस्पति खाना दस वाले को पूजा पाठ अत्यधिक मना की जाती है और बृहस्पति खाना नंबर सात वाले को भी अत्यधिक पूजा पाठ मना की जाती है। और बृहस्पति खाना नंबर सात और शुक्र भाव नंबर बारह में कपड़े का दान मना किया जाता है। इसके पीछे यही लॉजिक और सिद्धांत है। ऐसी आशा करता हूं ये बातें आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगी। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ माता रानी की कृपा से आपको होगा। जय माता दी।